नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas। चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। दशरूपक की चर्चा चल रही है। हमने नायक विवेचन देखा, नायिका विवेचन चल रहा है। उसमें भी हम जो स्वकीया नायिका है उसके प्रकारों की चर्चा कर रहे हैं। अभी तक हमने मुग्धा को देखा, मध्या और उसके धीरा, धीरा अधीरा और अधीरा, ये तीन प्रकार देखे। प्रगल्भा को देखा, उसके तीन प्रकार देखे, प्रगल्भा धीरा, प्रगल्भा अधीरा, प्रगल्भा धीरा अधीरा। अब इसके आगे की चर्चा करते हुए दशरूपक कार लिखते हैं, द्वेधा ज्येष्ठा कनिष्ठा चेती अमुग्ध्वा द्वादशोदिता। अगर मुग्धा को छोड़ दें तो ये जो मध्या और प्रगल्भा हैं, इनके ज्येष्ठा कनिष्ठा दो दो प्रकार होते हैं और इस प्रकार से ये मुग्धा के अतिरिक्त स्वकीया नायिका के बारह भेद होते हैं। यानी मुग्धा को मिलाकर के तेरह और मुग्धा को अगर छोड़ दें तो मध्या और प्रगल्भा के छह छह प्रकार हो जाएँगे ज्येष्ठा और कनिष्ठा के अनुसार। स्पष्ट करते हैं, मध्या प्रगल्भा भेदानाम प्रत्येकम, मध्या और प्रगल्भा भेदों के प्रत्येक के ज्येष्ठा कनिष्ठात्व भेदेन, ज्येष्ठा कनिष्ठा भेद से द्वादश भेदा भवन्ति, बारह प्रकार होते हैं। मुग्धा तु एक रूप मुग्धा का एक ही प्रकार होता है, इसके और प्रकार नहीं होते हैं। आगे इनकी सबकी गणना करेंगे, उसकी चर्चा हम अंत में करेंगे उपसंहार में। लेकिन ये ज्येष्ठा और कनिष्ठा जो दो प्रकार कहे हैं, जरा इसके लक्षण को जानते हैं। ज्येष्ठा कनिष्ठ के यथा अमरुशतके, इसका कोई लक्षण नहीं दिया है और सीधा कह दिया जैसा कि अमरु शतक में है। लेकिन वो उदाहरण प्रस्तुत करने के बाद नीचे वृत्ति भाग में लिखते हैं, न चा अनयोः दाक्षिण्य प्रेमाभ्याम एव व्यवहार, अपितु प्रेमणापि यथा चैतत् तथोक्त दक्षिण लक्षणावसरे। देखिए, दक्षिण नायक का जब वर्णन किया है तो वहां पे इस बात को कहा था कि कौन ज्येष्ठ नायिका होगी, कौन कनिष्ठ नायिका होगी, वो किसके प्रति अधिक प्रेम करता है, किसके प्रति उसका प्रेम थोड़ा कम हो गया है। या ये मान लीजिए कि एक नायिका जो प्राचीन है और एक नायिका जिससे अभी-अभी विवाह हुआ है, इनमें कौन ज्येष्ठा होगी और कौन कनिष्ठा होगी। अब इसको समझाते हैं कि देखिए, जिसके प्रति प्रेम अधिक है वो ज्येष्ठा है, और जिसके प्रति दाक्षिण्य अधिक है उसको आप कनिष्ठा मानेंगे। वैसे होता तो यह कि जिसके प्रति दाक्षिण्य अधिक है, क्योंकि वो पहले की नायिका है। अगर हम श्री कृष्ण की सोलह हजार रानियों की बात करें, सोलह हजार एक सौ आठ, चलिए सोलह हजार एक सौ भूल जाइए, आठ रानियां तो ऐसी हैं। लेकिन रुक्मिणी से सबसे पहले विवाह हुआ है, हर जगह पे आपको रुक्मिणी का स्थान मिलेगा।
कहीं कहीं आपको सत्यभामा का स्थान मिलेगा, लेकिन और जो नायिकाएँ हैं, सत्या है, लक्ष्मणा है, मित्रविंदा है, ये जितनी भी हैं, उन सब का आपको इस प्रकार से कृष्ण के साथ कहीं चित्र और वो सारी चीजें नहीं मिलती हैं, क्योंकि हर जगह पे कृष्ण और रुक्मिणी का नाम आता है, बहुत से बहुत कृष्ण और सत्यभामा का नाम आ जाता है। तो जो ज्येष्ठा होती है, अगर हम रामायण की बात करें तो महाराज दशरथ की 350 पत्नियां थीं, तीन जो पटरानियां थीं, कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी। इसमें कैकेयी सबसे बाद में विवाह हुआ है, तो कैकेयी उनके लिए साहित्य शास्त्रीय ग्रंथों के अनुसार ज्येष्ठा नायिका हो जाएगी। लेकिन कौशल्या को भी उतना ही आदर सम्मान दिया जाता है और कौशल्या का पुत्र ही राजा बनता है। ये सारी चीजें जो हैं, यहाँ पे साहित्य ये कहता है कि ये कौशल्या के प्रति जो दशरथ का प्रदर्शन है वो दाक्षिण्य है, और कैकेयी के प्रति जो दशरथ का प्रदर्शन है वो प्रेम है। तो यहाँ ज्येष्ठा और कनिष्ठा का अगर हमें स्पष्टीकरण करना है तो आप ये मानेंगे कि नायक जिसको अधिक प्रेम करेगा वो ज्येष्ठा मानी जाएगी, और जिसके साथ उसका विवाह पहले हुआ है वो इस हिसाब से कनिष्ठा हो जाएगी। लेकिन हमारे पुराण, हमारे ग्रंथ, हमारी संस्कृति जो है वो हमेशा इस बात को कहती है कि जो ज्येष्ठा है वो हमेशा ज्येष्ठा रहती है। जैसे कि उर्वशी के साथ महाराज का विवाह होता है, लेकिन औसी नरी को महारानी का पद हमेशा रहता है। जैसे मालविका के साथ अग्निमित्र का विवाह होता है, लेकिन महा इरावती से भी विवाह हो चुका है, फिर भी महारानी का पद जो है वो धारणी का ही रहता है। तो इस प्रकार की चीजें जो हैं, संस्कृति और साहित्य, ये सब जब एकत्रित होते हैं ना, तो ये ज्येष्ठा और कनिष्ठा का भेद या इसकी व्याख्या करना इतना कठिन हो जाता है कि यहाँ पे भी लक्षण नहीं उसका कोई प्रस्तुत किया। हाँ, इतना कहने की कोशिश अवश्य की है। मैं उसको और स्पष्ट करूं आपके सामने, तो अगर आप प्रेम के अनुसार बात करें, क्योंकि नायक के व्यवहार की बात देखी जाएगी, तो जिसके प्रति नायक का अधिक प्रेम है वो ज्येष्ठा मानी जाएगी। लेकिन सामाजिक स्थिति की अगर आप बात करेंगे तो जिससे प्रथम विवाह हुआ है वो ज्येष्ठा मानी जाएगी। ये दोनों ही स्थिति में दोनों को ही एडवांटेज प्राप्त है, आप ऐसा कह सकते हैं अगर सीधी बात में बात करें। चलिए, अमृत शतक का जो उदाहरण प्रस्तुत किया है बड़ा ही सुंदर उदाहरण है। अमृत शतक पूरा ही ग्रंथ श्रृंगार से भरा हुआ है। जरा वो उदाहरण देखते हैं। दृष्ट्वैकासन संस्थिते प्रियतमे पश्चात उपीत्यादरा एकस्य नयने निमील्य विहत क्रीडानुबंध ईषद वकृत कंधरा सपुलका प्रेमोल्लसन मानसा अंतर हास लसत कपोल फलका धूर्तो पराम चुंबती। धूर्त स्वयं ही कह दिया है अमृत शतककार ने, धूर्त नायक की बात है। यानी जो नायक जिसका प्रेम दोनों नायिकाओं के प्रति व्यक्त हो चुका है। मैंने नायक विवेचन में ये बात कही थी कि कुछ समय तक नायक दक्षिण रह सकता है, फिर वो धीरे धीरे सट होता है और अंत में वो धूर्त की स्थिति को पहुँच जाता है, अगर वो दोनों नायिकाओं को एक साथ, क्योंकि हमारे यहाँ जो बड़ी नायिका है वो भी उसको छोड़ तो नहीं सकती है, वो भी हमेशा के लिए उसकी रहेगी। हमारे यहाँ तलाक वाली तो बात है ही नहीं। हमारे यहाँ जिसको कहते हैं कि विवाह का तो नियम है, लेकिन अलग होने का हमारे यहाँ कोई नियम नहीं है। इसके अनुसार वो नायिका भी हमेशा उसके साथ रहती है। लेकिन अगर वो नहीं मान रही है तो नायक अंत में धृष्ट होकर के और इस चीज को व्यक्त कर देता है कि भाई मैं तो उसको प्रेम करता हूं और उसके साथ रहूंगा, आपको जैसे आपके साथ व्यवहार करना है वो आप कीजिए। तो जिसका प्रेम दोनों नायिकाओं के प्रति अभिव्यक्त हो चुका है उसको हम धूर्त नायक कहते हैं यहाँ पे। अब ऐसा एक नायक क्या व्यवहार करता है, इसका वर्णन बड़ा सुंदर अमृत शतककार करते हैं कि एक ही आसन पे बैठी हुई अपनी दोनों प्रियतमा को देख करके थोड़ा तो विचार में पड़ गया नायक कि भाई इसमें से किसको प्रेम व्यक्त करूं, एक के प्रति व्यक्त करूंगा तो दूसरी गुस्सा हो जाएगी और दूसरे के प्रति व्यक्त करूंगा तो पहली गुस्सा हो जाएगी, तो किसके प्रति क्या करूं, उसको किसी को गुस्सा तो करना ही नहीं है। तो पास में जाता है, एकस्य नयनी निमील्य विहित क्रीडानुबंधा, और इस प्रकार वो छल करता है। क्या छल किया है कि एक नायिका के पीछे से जाकर के उसकी आँखें बंद कर लेता है। भाई एक गेम होता है ना कि आँख बंद कीजिए तो पहचानते हैं कि किसने आँखें बंद की हैं। अब उस नायिका की आँख बंद करने के बहाने उसके साथ वो क्रीड़ा कर रहा है और उसको यह मतलब जताना चाह रहा है कि वो उसको बहुत प्रेम करता है। दोनों बैठी थी, देखो मैंने तुम्हारा पहले स्पर्श किया, मैंने तुम्हारे साथ खेलना पसंद किया, उसके साथ नहीं किया। लेकिन उसी समय जबकि उसकी आँखें बंद कर रखी हैं, ईसत वकृत कंधरा, अपनी गर्दन को थोड़ी सी झुका करके, थोड़ी सी टेढ़ी करके, और जो दूसरी नायिका, जैसे ही उसने ये देखा है कि नायक ने उस नायिका की आँखें बंद की हैं, वैसे वो समझ गई कि ये धूर्त क्या चाहता है।
और वो जिसके नीचे वर्णन किया है कि अंतरहास लसत कपोल फल का, जिसके गालों पे अंदर स्थित हास्य एकदम व्यक्त हो रहा है, ऐसे उस नायक ने अपराम चुंबती, वो नायक जो है दूसरी नायिका का चुंबन करता है। अब देखिए, दोनों के साथ न्याय कर दिया, एक की आँखें बंद कर ली और एक को चुंबन कर लिया। अब जिसकी आँखें बंद की हैं उसको ये एहसास रहा है कि देखो उसकी उपस्थिति में भी इन्होंने मेरे साथ क्रीड़ा की, मेरा स्पर्श किया और मुझे अधिक मान दिया। और दूसरी को भी ये लगा कि देखो उसका तो आँखें बंद की, चुम्बन तो मुझे दिया है। तो इस प्रकार की जो नायक की कलाकारी है, इसलिए यहाँ धूर्तो पराम चुम्बती, धूर्त कहाँ है? ये जब कोई इस प्रकार से प्रेम करता है ना, तो कुछ कलाकारियाँ अपने आप आ जाया करती हैं। हमारी कुछ एडवर्टाइजमेंट वगैरह में भी या किसी फ़िल्म में भी इस प्रकार के दृश्य बताने की कोशिश की है। बिल्कुल यही चीज़ तो नहीं है, लेकिन कुछ इस प्रकार की चीज़ें बताने की कोशिश की जाती हैं। प्रेम के लिए आप कुछ भी नया कहीं से भी नहीं ला सकते हैं, हमारे साहित्य में जो उपलब्ध ना हो। तो इसमें से जिसका चुम्बन किया है, स्वाभाविक है कि वो ज्येष्ठा नायिका हो गई, और जिसकी आँखें बंद की हैं उसको महसूस भी नहीं हुआ, लेकिन वो कनिष्ठा हो गई है। तो यहाँ ज्येष्ठा कनिष्ठा में आप ये भी समझ सकते हैं कि ज्येष्ठा को भी ये एहसास होता है कि मैं ज्येष्ठा हूँ, और कहीं ना कहीं कनिष्ठा को भी ये एहसास बना रहता है कि नहीं, आदर सम्मान तो मुझी को ज़्यादा मिलता है, तो दोनों को न्याय मिलता रहता है। इस प्रकार की स्थिति होती है। अब वृत्ति भाग में इन चीजों को व्यक्त किया और फिर कहते हैं एसाम चा धीर मध्या, जो मैंने कहा था कि बारह प्रकार जो हैं या मुग्धा के साथ जो कुल तेरह प्रकार हैं उनकी चर्चा कर रहे हैं। एसाम यानी ज्येष्ठा कनिष्ठा जो हैं, धीर मध्या, अधीर मध्या, धीरा धीर मध्या, इनके ज्येष्ठा कनिष्ठा कर दीजिए तो तीन दूनी छह हो जाएँगे। इसी प्रकार से धीर प्रगल्भा, अधीर प्रगल्भा और धीरा धीर प्रगल्भा, भेदानाम प्रत्येक ज्येष्ठा कनिष्ठा भेदा द्वादशानाम। तो इनके भी आप जब ज्येष्ठा कनिष्ठा भेद करेंगे तो इनके भी छह हो जाएँगे। तो छह मध्या के और छह प्रगल्भा के और एक मुग्धा, ऐसे बारह और एक तेरह प्रकार हो जाते हैं। कहते हैं वासव दत्ता रत्नावलीवत प्रबंध नायिका नाम उदाहरणानि। जैसे रत्नावली की वासवदत्ता इसका उत्तम उदाहरण है। वैसे वासवदत्ता ज्येष्ठा नायिका है, लेकिन प्रेम के अनुसार जब रत्नावली को राजा अधिक प्रेम करते हैं तो वासवदत्ता के प्रति दाक्षिण्य अधिक होता है और रत्नावली के प्रति प्रेम अधिक होता है तो वो प्रेम ज्येष्ठा हो गई और वो दाक्षिण्य ज्येष्ठा हो गई। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, जब दाक्षिण्य की बात आ जाएगी तो रत्नावली कनिष्ठा हो जाएगी और जब प्रेम की बात आएगी तो वासवदत्ता कनिष्ठा हो जाएगी। इस प्रकार से ज्येष्ठा और कनिष्ठा के उदाहरण आप देख सकते हैं। यहाँ आकर के स्वकीय नायिका के जो भेद हैं, मुग्धा, मध्या, प्रगल्भा, मध्या के धीरा अधीरा धीरा धीरा, प्रगल्भा के धीरा अधीरा धीरा धीरा, और फिर उनके सबकी ज्येष्ठा कनिष्ठा। इस प्रकार से जो तेरह प्रकार हुए वो हमने देखे। कल से हम परकीय नायिका की चर्चा करेंगे। इसकी चर्चा बहुत अधिक विस्तृत नहीं है क्योंकि रचना में इसको बहुत स्थान नहीं प्राप्त है। तो आज इतना ही, धन्यवाद। मैं हूं डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम sanskrit sahitya evam sanskriti। दशरूपक का नायिका विवेचन चल रहा है। धन्यवाद, आनंद लीजिए, मित्रों के साथ शेयर कीजिए।